वन्स अगेन वेलकम टो माई चेनल फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए वीडियो में लाई हूँ कि सेकंड मन्त वाले बेबी में क्या-क्या डैवलेमेंट होते हैं वो क्या-क्या एक्टिविटी करता है तो यह में छोटी सी गुड़ा है तो अभी उस दिरों बाद में इसका सेकंड मन्त कंप्लीट हो जाएगा गाइस गुणिस तारीक को इसका सेकंड मन्त कंप्लीट हो जाएगा मुवीज पहला माईलिस्टॉन होता है बेबी इसका कि वह अपना वेट गेन कर रहा है या नहीं मेरी गुड़ा वैसे तो बहुत कमजोर हुई थी लेकिन इसने अपना देरे देरे वेट गेन करना चालू कर दिया है ये देरे देरे नॉर्मल साइज में आ रही है वैसे तो बेबी इसको बीस से तीस ग्राम अपना वेट पर डे गेन करना चाहिए सेकेंड माइलस्टॉन होता है फ्रेंड्स की बेबी आपसे आई कॉल्टक्ड बनाने लगेगा तो इस तेपija मेरी कुड़ा अपना ऑई कॉन्टक्ड मेरसे बनाने लग गई थी उसकी जैसे unz लेथी में तो उसमेरोज में जैसे देखने लग यह हर मां के लिए बहुत ही प्यारा मुमेंट होता है कि इसका बेबी उसको देखके कभी मुस्क्राएगा कभी कुछ एक्टिविटी करेगा तो उसकी मां उसको देखके बहुत ही खुश होती है धर्ड मालिस्टर होता है गाईज कि बेबी आपकी आवाज को पहचानने लगे बेबी आप आवास दोंगे तो बेबी आपकी तरफ देखेगा और गाईज एक बहुत ही प्यारा मुमेंट होता है उसकी मां के लिए कि बेबी आपको रिस्पॉंस देगा बेबी रिस्पॉंस मुमेंट बेबी आपको रिस्पॉंस देगा आप बेबी का आवास देंगे त तो बेबी आपको response देगा और आपको देखकर कभी मुस्कराएगा कभी या फिर मुस्कराएगी यह एक मा के लिए बहुत ही अच्छा moment होता है कि उसका बेबी उसको देखकर मुस्कराता है या फिर आपको नहीं देखके कहीं इदर-उदर देखेगा और आपको तो यह उसके लिए बहुत mobile होता है एक बेबी के मालश्टोन होगा की बेबी तरफ आफ भी उख भाज निकालता वह निकालेग ज़्यादा चलाने लग गया है इस टाइम पर आपका बेबी एक्टिवटी ज़्यादा करने लग जाता है श्पेशली बेबी अपने हाथपों जब चलाता है जब आप उनके मालिश कर रहे हो वह डाइबर फ्री हो तो उसको अच्छा खुला-खुला महसूस होता है तो अच् पर क्या क्या एक्टिवटी कर रहा है आपके बेबी का भी कौन सा मन चल रहा है या फिर आपके प्रेगनसी चल रही हो तो आपको कौन सा मन चल रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मुझे को कमेंट करके बताईए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ह सेकंड मंत की होने वाली दो दिन बाद में तो मैंने इसका सेकंड मंत का फोटो शूट किया है अब गनिश्य तूरती भी आ रही है तो इसी दिन गनिश्य तूरती है गनिश्य तारिक की दिन ही तो मेरी गुड़ा का मैंने गनिश्य की साथ फोटो शूट किया है आपको यह फ जार कर रहे हैं देखिए मेरे गुड़ा का इस तरह से फोटो शूट किया है नानानी के घर से गुड़ा के दादा देखे घर जाएंगे तो गाइस आपको मेरी गुड़ा का फोटो शूट कैसा लगा मुझे को बताईए गनेश चतूर्थी भी आ रही है इसी मंगल कार्य करने से पहले गनेश ची की पूझhen जरूर होती है गनेश चतूर्थी भद्र पद महाके शुक्लपक्ष की चतूद्शी को गनेश ची की हर घर में इस्तापना किय जाती है इस बार गुणिस सतंबर को गनेश चतूर्थी है इस दिनी बेरी गुड़ा दो महीन इस दिन गनेश्ची का जन्म हुआ था इसलिए उनकी जन्म मुस्तव के दिन उनकी गनेश चतुर्थी मनाई जाती है ये उसरह हम 10 तिन दक मनाते हैं हर घर में गनेश्ची क विराजमान होते हैं ये बात में guys मैंने मेरी सबसे महेंगे वाली ड्रेस का वीडियो डाला है ममी ने मुझको ये ड्रेस नावन पर दीती इसके लाव में पांच असे थी लेकिनी सबसे महेंगे वाली ड्रेस है ये 9000 की ड्रेस है जो मैंने कोटा से मंगवाई है आपको भी एड्रेस अच्छी लगी तो मुझको बताईए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए थेंक्यू सो मच गाइज मेरे साथ लाश्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सबस्क्राइब जरूर कीजिए आप सबस्क्राइब करना भूल जाते हैं असलिए गाइज आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए थेंक्यू